So hello guys, welcome to my YouTube channel Ritik technical support. इस वीडियो में हम आपको बताएंगे वीवो फ़ोन में आप पुराना कीबोर्ड कैसे लाएंगे। ओके, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लेना है। सो देखिए, अगर आपका अभी दूसरा कीबोर्ड चल रहा होगा तो सिंपल आप उस कीबोर्ड को अनइंस्टॉल कर दीजिए। जैसे आप उस कीबोर्ड को अनइंस्टॉल करेंगे तो आपका पुराना कीबोर्ड ऑटोमेटिकली सेटअप हो जाएगा, ठीक है। या फिर आप दूसरा तरीका है कि आप सिंपल अपने वीवो फ़ोन की सेटिंग्स में जाएंगे, देन आपको क्लिक करना होगा सिस्टम पे, ठीक है। देन आप रीसेट ऑप्शंस पे क्लिक करें और आपको थर्ड ऑप्शन मिलता है रीसेट आल सेटिंग्स का। तो सिंपल आप आल सेटिंग्स को एक बार रीसेट करेंगे। जैसे आप लोग आल सेटिंग्स को एक बार रीसेट करेंगे, जो भी कस्टम चेंजेस हुए होंगे सब कुछ डिफ़ॉल्ट हो जाएगा। देन आपका पुराना वाला जो कीबोर्ड है वो भी सेटअप हो जाएगा, ओके। और आल सेटिंग्स को रीसेट करने से आपका कोई भी डाटा डिलीट नहीं होता, आपको निश्चिंत रहना है। तो सिंपल आपको यह मेथड का यूज़ करना है, देन डेफिनेटली आपकी प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगी। सो टॉपिक इज कवर, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Jai Mata Di.